तो यहाँ पे guys Realme C thirty five and Narzo fifty launch हो चुके हैं। प्राइसिंग की बात करें तो यहाँ पे वन से टू थाउजेंड का ही फर्क देखने को मिलता है। एंड कौन सा आपके लिए बेस्ट डिवाइस रहने वाला है, कौन सा आप परचेज कर सकते हो एंड कौन सा डिवाइस आपके लिए जो है वेस्ट ऑफ मनी रहने वाला है, तो आएगी इस वीडियो के अंदर Full Comparison करने वाले हैं। एंड साइड बाय साइड आपके साथ कंपेयर करके मैं जो है ऑल स्पेक्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करें, फ्रेम आपको पॉलीकार्बोनेट का देखने को मिलेगा Narzo fifty के अंदर। दूसरी साइड बात करें Realme C thirty five की, तो यहाँ पे आपको बहुत ही ज्यादा किलर लुक भाई देखने को मिलती है इस प्राइस सेगमेंट के अंदर। डिजाइन के मामले में यहाँ पे Realme ने बिल्कुल ही कमाल कर दिया। मुझे तो बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिल जाता है दोनों ही डिवाइसेस के अंदर। है सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D plus I P S display देखने को मिल जाती है realme Narzo fifty के अंदर। एंड यहाँ पे आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलती है I P S L C D with one twenty hertz refresh rate, जो कि बहुत ही कमाल की बात है कि यहाँ पे बजट सेगमेंट के अंदर आपको जो हायर रिफ्रेश रेट जो देखने को मिलता है। यहाँ पे दूसरी साइड बात करें Realme C thirty five की, तो उसके अंदर आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का full H D plus I P S display देखने को मिलता है ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ। तो यहाँ पे आपको जो सिंपल सा डिजाइन फ्रंट के ऊपर दिया गया है, बट बैक के अंदर काफी ज्यादा कमाल की लुक दी गई है। करें रिफ्रेश रेट की, तो यहाँ पे आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। आते हैं कैमरा के ऊपर। कैमरास के मामले में बात करें तो यहाँ पे दोनों ही डिवाइसेस के अंदर सेम कैमरास देखने को मिलते हैं। फिफ्टी मेगापिक्सल का जो मेन प्राइमरी सेंसर जो आपको देखने को मिलता है एंड यहाँ पे रियर के ऊपर fifty plus two plus two megapixel के जो के दो दो मेगापिक्सल के वेस्ट कैमराज है उसका। भी सेल्फी की बात करें तो सेल्फी आपको एट मेगापिक्सल की देखने को मिल जाती है Realme C thirty five के अंदर। सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी आपको देखने को मिल जाती है आपके Realme Narzo fifty के अंदर। एंड बात करें यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो वीडियो रिकॉर्डिंग आप ten eighty P thirty F P S के ऊपर शूट कर सकते हो, बैक के भी फ्रंट पे भी। दिन के अंदर आपको Narzo fifty के अंदर स्टेबलाइजेशन दी गई है, ई I S आपका जो है एनेबल्ड है, फ्रंट पे भी बैक के भी वर्क करेगा। Ten eighty P thirty F P S के ऊपर आप वीडियोस को शूट कर सकते हो। दूसरी साइड बात करोगे Realme C thirty five की, तो यहाँ पे आपको ten eighty P thirty F P S की जो सपोर्ट देखने को मिल जाती है, बट यहाँ पे कोई भी ई I S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे बात करें प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर के मामले में यहाँ पे Realme Narzo fifty win कर जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है Helio G ninety six का प्रोसेसर देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे ये ओल्ड चिपसेट है, यहाँ पे न्यू नहीं बोलूंगा, ओल्ड चिपसेट आपको देखने को मिलता है Helio G ninety six. बात करें Realme C thirty five की, तो यहाँ पे आपको Unisoc का टी सिक्स वन सिक्स जो देखने को मिलता है, जो कि आपको जो है कंपैरिजन करता है, मींस के उसके बराबर ही जाता है स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू के साथ। बात करें हमारे बैटरी वाले सेक्शन की, तो बैटरी के अंदर आपको five thousand M A H की जो बैटरी देखने को मिल जाती है, बट यहाँ पे डिफरेंस है चार्जिंग के मामले में। यहाँ पे थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जर आपको Narzo fifty के अंदर एंड अठारह वाट का फास्ट चार्जर आपको देखने को मिलता है C thirty five के अंदर, जो कि बहुत ही ज्यादा बेकार सा लगा मुझे, अठारह वाट का क्या ही देते यार। आपको टाइप सी देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे बात करें अदर स्टोरेज की, एंड स्टोरेज आपको जो है वेरिएंट आपको दो देखने को मिल जाते हैं, four plus sixty four and six plus one twenty eight G B. And यहाँ पे बात करें फाइनल यहाँ पे प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग आपको देखने को मिलती है मिलती है यहाँ पे थर्टीन थाउजेंड आपको Narzo fifty की प्राइसिंग देखने को मिलती है four plus sixty four G B variant की, and eleven thousand and nine hundred ninety nine rupees आपको देखने को मिलते हैं। मीन्स के ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज आपको four plus sixty four G B variant की C thirty five की ऑप्शन देखने को मिलती है। यहाँ में अगर आप हायर रिफ्रेश रेट देखना चाहते हो एंड हायर थोड़ा सा प्राइसिंग आप थोड़ा इंक्रीज कर देते हो, मींस कि आपको एक हज़ार का ही डिफरेंस देखने को मिलता है, तो मैं आपको बोलना चाहूंगा आप जरूर से realme Narzo fifty के साथ जाइए। अगर बात करें अदर सेगमेंट की, तो अदर भी यहाँ पे Realme eight आपके लिए यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन हो सकती है अगर आप इन दोनों को साइड में रखते हो। बाकी यहाँ पे higher refresh rate one twenty hertz का आपको देखने को मिल जाता है Narzo fifty के अंदर। And Realme C thirty five का अगर आप फोन लेना चाहते हो तो आपको डिजाइन वाइज बहुत ही ज्यादा प्रीमियम क्वालिटी का डिजाइन आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना आपको कौन सा डिवाइस ज्यादा बेटर लगा। तो भाई मैं अगर बताऊं तो डिजाइन वाइज अगर आप लेना चाहते हो कोई मोबाइल फोन, आपको कैमरा की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ज्यादा ज्यादा अच्छा कैमरा नहीं चाहिए, वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए स्टेबलाइजेशन नहीं चाहिए, तो आप Realme C thirty five के साथ जा सकते हो। बट यहाँ पे higher refresh rate and E I S भी आपको देखने को मिलता है, अच्छा कैमरा देखने को मिलता है आपको Realme Narzo fifty के अंदर, तो आप Narzo fifty के साथ ऑब्वियस सी बात है कि जाएंगे ही जाएंगे। तो यहाँ पे सब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियोस और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे अच्छी अच्छी पोस्ट्स आपके लिए आती रहती हैं। तो यहाँ पे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys.